कि नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका अपने यूट्यूब चैनल लैन स्कूल आफ नोलिज बर दोस्तों SSC स्टाफ सिलेक्शन कमिशन ने एक नोटिस जारी किया गया है इसमें जो स्टेनोग्राफ फर ग्रेड़ सी और डी की एक्जामिनेशन 2020 का यह नोटिस जारी किया गय लेकर 4-11-2020 तक है जो लाश्ट डेट है रेशिप्ट की एप्लिकेशन फोर्म की वह चार-11-2020 है ओनलाइन फी पेयमेंट की 6-11-2020 और जो जनरेशन ओफ ओनलाइन चलान है जो चलान के थ्रूप भरना चाहते है वह आठ ग्याराइन दोजर वीश है जो कंप्विटर बेस्ट एक्जाम है इसके लिए वह उनतिस-तीन दोजार एक्किस से लेकर एकत्तिस-तीन दोजार एक्किस तक कंड़क्ट किया जाएगा यां लिफेघ्ट है अ कर दिसलिक कि इसने अंट अग्राफ और गयेड जाए लुए अटो आल ओंडियी बीटर हों और आप्ड आप सेके कर्सकते हैं जल्दी चाहा ने अब। इस में जुम only main candidate है वो अलेजीवलोग के श्टेन्योग्राफ़र ग्रेड़ी की वेकांशिज के लिए जो vrn बोर्ड जेसान में होती है और इसमें एज लीमिट स्टेन्योग्राफ़र ग्रेड़ी के लिए ठारा से 30 और डी के लिए ठारा से 27 साल एज मतलब 18 2020 के अकोर्डिंग एज रिलाक्सेशन है वो SCST के लिए 5 साल, OVC के लिए 3 साल PWGD Unreserved के लिए 10 साल PWD OVC के लिए 13 साल PWD SCST के लिए 15 साल और जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है जो कंडिडेट है उसके पास 12 होनी चाहिए इसके एक वेलेंट एक जामिनेशन हो जाहिए फ्रोम एनी रिक अगनाईज़ बॉर्ड याज यूश्टिशे इसका जो फॉर्म है वो ओन्लाइन अप्लेकेशन है सब्मिट करनी है लाश्ट डेट और टाइम है इसका चाहरण 2020 को तेश तीस तक और जाप्लिकेशन फीज है वो सो रुपे है स्ट्री ओ स्ट्री डिवलुड ये एसम के लिए कोई फीज नहीं है ऑन्लाइन एप्लिकेशन फीज ये वो चाहए जैग ग्यारां 2020 तक आप फिल अफ कर सकते हो ये सेंट्र है अल आवर इंडिया के लिए सेंट्रल रीजन के लिए इस्ट्र रीजन के लिए करनाटका केरला रीजन के लिए मध्यपर देश सब्रीजन के लिए पर नोर्फ सिस्ट रीजन के लिए नौर्थ रीजने के लिए नर्थ वेस्टरन रीजन के लिए यह अलग अलग रीजने के लिए सेंटर दिखाये गए हैं और जो इसका एक्जामिनेस सेंव वह 29.03 2021 कीस से लेकर 33.03 2021 की बीच में होगा अधरो इसमें सब्धेक्ट होंगे होंगे सो मर्स के टोटल दो हावर्स का ये एक्जामिनेशन होगा मुल्टिपल ट्वाइस को रहेंगे 0.25 की जो नेक्टिव मार्किंग है इसक्वेस्ट के लिए कि इंगलिश और इंदी लेंग्वेज में दोनों में माक्स रहेंगे को तैस्ता यहार यह को कंप्यूटर बेफ्ट एक्जामिनेशन के लिए जैन्रल इंट्रिजंस इंगलिश के लिए इंगलिष के लिए 25 मेट अümüz department आए कि जो ये परा सैवन और फैरिवन ए और बी के के कर्णने जमिने चेंडिटमY гл. कि स्टर नों गड़ाफर डी हिंदि के लिए 55 नब्ब्बभ स्ट्रेनों गड्राफरत ब्रिव। इंगलिश के लिए चालिश पच्पन स्टैनोग्राफर ग्रेड़ सी के लिए इन दी में पच्पन और पचेतर जो कंडिडेट टैस्ट है जो वो इन दी में देखावस को इंगलिश स्टैनोग्राफि भी शीकने पड़ेगी कि जो मोड ऑफ सिलेक्शन इसमें मिनिम्म क्वालिफाइंग मार्स ओप्टेन जरू करने पड़ेंगे जिसमें जर्नल के लिए 30 परसेंट ओवी सी डवल एस के लिए 25 परसेंट अधर कटेगरी के लिए 20 परसेंट हैं यह मारक्स तो कम से कम लेकर आने हैं चाहे मैं रिट लिष्ट कितनी भी नीचे रहे कि कहने का मतलब यहीं है तो यह थी एक इन्फोर्मेशन जो एससी के द्वारा नोटिस जारी किया गया था उसके बारे में जो स्टेनोग्राफ फ्रग्रेड सी और डी के बारे में कैंसी जाए अगर वीडियो अच्छी लगे तो जानल को सब्सक्राइब परें वीडियो को लाइक करें धन्यवाद जाहिन